वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स दाओद इबराहिम का बेटा बन गया था मौलाना भाई और बहन ने संभाली थी जुर्म की दुनिया दाओद की बेहन कैसे बन गयी थी मौंबई की गौड मदर अंडर वर्ड डॉन दाओद इबराहिम के परिवार की कहानी नवश्कार जिन सत्ता में आपका स्वागत है भारत का दुश्मन और 1993 में मौंबई बंधमाकों का मास्टर माइंड अंडर वर्ड डॉन दाओद इबराहिम इसके बारे में तो सारी दुनिया जानती है लेकिन दाओद के परिवार के बारे में शायद ही आप जानते हैं आज हम आपको दाओद की फैमिली से मिलाएंगे दिखाएंगे दाउद की फैमिली में कौन कौन हैं और क्या करते हैं हसीना पारकर डौन दाउद इबराहिम की बेहन जिसे मुंबई की गौड मदर कहा जाता था हसीना के पती इबराहिम पारकर की हत्या के बाद हसीना ने मुंबई में दाउद के कारोबार को संभाला था कुछ ही वक्त में पूरी मुंबई में हसीना का वर्चस वो कायम हो गया दाउद के दस भाई बहनों में हसीना का नंबर सातुआ था पुलिस के रिकॉर्ड के मताबिक हसीना अपने भाई की 54 बेनामी प्रोपर्टी की देख रेक करती थी हसीना कई गैर कानूनी कामों में भी शामिल थी 2014 में हसीना पारकर की मौत हो गई थी उनके नाम पर बॉलिवड में फिल्म भी बनाई गई अनीस इबराहिम दाउद का भाई जब दाउद मुंबई में जुर्म की दुनिया का विस्तार कर रहा था और जुर्म के रास्ते कामियाबी की सीड़ियों पर चढ़ रहा था तब अनीस इबराहिम दाउद का सबसे बड़ा सहरा बना हुआ था दाउद के धंदे में अनीस साजिदार की भूमिका में रहता था फिलाल अनीस UAE के लगजरी होटल और पाकिस्तान में बड़े कंस्ट्रेक्शन प्रोजेक्ट के अलावा ट्रांस्पोर्ट के बिजनेस को चला रहा है अकबाल कासकर दाउद इबराहिम का दूसरा भाई जिसने हसीना की मौत के बाद उसकी विरासत को संभाल लिया था दाउद की डी कमपनी का उत्तरा धिकारी वही बन गया था अकबाल कासकर पर बिल्डरों से फरोती, शूटरों से हत्या करवाने जैसे गंभीर आरोप लगे अकबाल अवैद धंदे समालने के लिए हसीना पारकर के घर ही रहता था दाउद इबराहिम का एक ही बेटा है उसका नाम है मौईन नवाज 2017 में खबर आई थी कि दाउद का बेटा मौलाना बन गया है कहा जाता है कि मौईन ज्यादा तर दुबई में रहता है दाउद ने सीधे तोर पर अपने बेटे को अपने धंदे में एंट्री नहीं दी थी लेकिन दाउद के पैसों से उसके बेटे ने कारुबार किया और कई संगीन आरोप उस पर भी लगते रहे हैं दाउद की पतनी का नाम महजबीन उर्फ जुबीना जरीना है दाउद के चार बच्चे हैं जिन में एक लड़का और तीन लड़किया है दाउद की सबसे चोटी बेटी की मौत हो चुकी है दाउद के बेटे का नाम मौईन इबराहिम बड़ी बेटी का नाम महरूख और चोटी बेटी का नाम महरीन है दाउद की बड़ी बेटी महरूख की शादी पाकिस्तान के पूर्व किरकेटर जावेद मियादात के बेटे जुनेद मियादात से हुई है दाउद की बीवी और बेटियां तो अपराध जगत से दूर रही लेकिन दाउद की फैमली के बाकी सदसे उसकी हिच्छत रिचाया में कारुबार करते रहे फिलहाल दाउद कहीं चिपकर गुमनामी की जिन्दगी जी रहा है और भारती आइजनसियां उसकी तलाश कर रही है ऐसी ही बाकी और भी ख़वरों के लिए देखते रही है जन सत्तर डूर को